चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 54 के बारे में। क्या कह रहा है 54 देखिए। क्वेश्चन नंबर 54 आपको कह रहा है एक वस्तु को 625 रुपए में बिक्री करने से जितना मुनाफा होता है उतना ही नुकसान उसको 435 रुपए की बिक्री करने से होता है। ठीक है, तो बताइए वस्तु की कीमत क्या है, क्रय मूल्य क्या है। सिंपल सा क्वेश्चन ये है, अगर किसी को 625 रुपए में बेचे तो उतना प्रॉफिट होगा जितना उसको 435 रुपए में बेचने पर लॉस होगा। ठीक है, परसेंटेज नहीं, रुपए में ही बात हो रही है। प्रॉफिट आपको पता है क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, विक्रय माइनस क्रय। तो विक्रय कितना है 625, क्रय क्या है वो हमें नहीं पता, तो वो मान लिया सीपी, तो विक्रय माइनस क्रय है आपके क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। ये प्रॉफिट बराबर है किसके, लॉस के, हानि के। और हानि क्या होती है, क्रय माइनस विक्रय। क्रय नहीं पता है लेकिन विक्रय पता है, हानि के लिए कितना 435। बस आगे आपका आंसर क्या होगा, माइनस सीपी उधर जाकर प्लस का सीपी, तो टू सीपी हो गया। 435 इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो जोड़ लेते हैं दोनों को, 400 और 600 ये तो हो गया 1000, 35 और 25 ये हो गया 60, तो इसका मतलब 1060 हो गया। हमें तो सीपी की वैल्यू निकालनी है तो आराम से निकाल सकते हैं। कितना हो जाएगा ये 1000 का 500 और 60 का 30, तो 530 रुपये हमारा आंसर होगा, जो कि हम देख सकते हैं ऑप्शन आपका सेकंड बिल्कुल सही है। ये क्वेश्चन था 54। इसी क्वेश्चन नंबर 54 के साथ मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर welcome करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है हम बात कर रहे हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन की प्लेटफॉर्म बुक के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है Profit and Loss, और हम देख रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, और हम बात कर रहे हैं पार्ट नंबर 7 की, जिसका एक हो चुका है क्वेश्चन। बात करते हैं आगे। 55 क्या कह रहा है देखिए, किसी वस्तु को 40 रुपए में बेचने पर 40% की हानि होती है तो इसे 80 रुपए में बेचने पर क्या होगा। तो 40% की हानि मतलब कितने प्रतिशत पर बेच रहे हो आप, 60%। तो 60% पर बेच रहे हो और बेच कितने में रहे हो, 40 रुपए में। तो हम कह सकते हैं 60% रुपए में किसके बराबर है, 40 के। सिंपल सा हिसाब हुआ ना, किसी वस्तु को 40 रुपए में बेचने पर 40% की हानि होती है तो 40 रुपए में बेचा तो सेलिंग प्राइस कितना है, 40 रुपीज। 40% की हानि मतलब 60% पर बेचा, 60% 40 रुपए के बराबर है तो 1% कितना होगा, 40/60। ठीक है, इसे 80 रुपए में बेचने पर क्या होगा, 80 रुपए में बेचने पर, चलिए ठीक है, तो इसको हमको परसेंटेज निकालना है तो करेंगे तो ऐसे ही, लेकिन उल्टा लिख लेते हैं। हम कह सकते हैं कि 40 रुपए जो है वो परसेंटेज में किसके बराबर है, 60% के बराबर है, क्योंकि 40% का लॉस है, इसका मतलब 100 में जितना लॉस है वो लेस कर लिया तो 60% आ गया आपके पास सेलिंग प्राइस, और रुपए में सेलिंग प्राइस कितना है, 40 रुपीज। तो 40 रुपए 60% के बराबर है तो एक रुपया कितने प्रतिशत के बराबर है, 60/40 के। एक रुपया हो गया 60/40 के बराबर। एक रुपए की नहीं, यहाँ पर बात हो रही है कितने की, 80 रुपए की। तो 80 रुपए की बात हो रही है तो ये तो एक रुपए का मान है, तो 80 रुपए का मान कितना होगा, 80 से गुणा कर लेते हैं।
कैंसिल हो गया दो, कितना आ गया 120 प्रतिशत। तो क्या 120 प्रतिशत हमारा आंसर है क्या? नहीं, आपको तो सिर्फ इतना देखना है कि 100 से कितना ज्यादा है, जितना ज्यादा है वही हमारा प्रॉफिट है। अगर कम होता तो वो हमारा जितना कम होता उतना लॉस होता। तो 20 परसेंट का प्रॉफिट, इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं 56 के बारे में। क्या कह रहा है 56 देखिए, तीन वस्तुओं को चार वस्तुओं की लागत पर बेचने से लाभ होगा। तीन वस्तुओं को चार वस्तुओं की लागत मतलब चार वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर तीन वस्तुओं का विक्रय मूल्य है, तो हमको बताना है परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा। फिर से देख लीजिए, आपको कह रहा है तीन वस्तुओं को चार वस्तुओं की लागत पर, तो चार वस्तुओं की लागत मतलब चार वस्तुओं का क्रय मूल्य सीपी, ये बराबर है किसके, तीन वस्तुओं के किसके बेचने पर, इसका मतलब एसपी के। तो तीन वस्तुओं का विक्रय मूल्य चार वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, आंसर आ चुका है, अब तो कुछ बचा ही नहीं। विक्रय मूल्य कितना चार और क्रय मूल्य कितना तीन। पता है आपको, अगर मैं एसपी अपॉन सीपी करूं तो भी फोर बाई थ्री आएगा, नहीं तो यहीं से हमने देख लिया आ रहा है। तो चार और तीन अनुपात है इनका। अब आप सीपी और एसपी की वैल्यू तो हमें पता नहीं है, तो हम वैल्यू कुछ भी मान सकते हैं क्योंकि जो आंसर है वो परसेंटेज में पूछ रहा है, ठीक है, तो कुछ भी मानेंगे, लेकिन रेशियो जो है सीपी और एसपी का, या यूं कह दूं विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का चार और तीन रहना चाहिए। तो जब चार और तीन रहना चाहिए तो चालीस तीस मानो, चार सौ तीन सौ मानो, कुछ भी मानो, ठीक है, आप इसको मान सकते हो सोलह सौ बारह सौ कुछ भी, लेकिन जब चार और तीन का ही अनुपात रखना है आपको, तो फिर हम ऐसा करते हैं कि छोटे से छोटा नंबर मानते हैं और चार और तीन के अनुपात के लिए छोटे से छोटा नंबर चार और तीन के अलावा कोई दूसरा नहीं हो सकता। छोटा नंबर इसलिए ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो हमारा क्रय मूल्य कितना तीन, विक्रय मूल्य कितना चार, तो कमाया कितना एक, प्रतिशत के लिए क्या सौ। किस पर कमाया हमने, क्रय मूल्य पर, तो क्रय मूल्य कितना है तीन है, तो नीचे आ गया तीन। तो इसका मतलब तैतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत हमारा प्रॉफिट होगा, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं 57 के बारे में। क्या कह रहा है 57? 57 आपको कह रहा है नौ संतरों का विक्रय मूल्य बारह संतरों के क्रय मूल्य के बराबर है, तो बताइए उसका लाभ का प्रतिशत क्या होगा। आसानी है, नौ संतरों का विक्रय मूल्य मतलब एसपी सेलिंग प्राइस, बारह संतरों का क्रय मूल्य मतलब बारह सीपी, ये आपस में क्या है बराबर है, तो कर दिया बराबर हमने। तो आपको पूछ रहा है कि परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा, ठीक है, तो ये हम देख सकते हैं तीन और ये हम देख सकते हैं चार। तो यहाँ से मैं देखूं तो एसपी कितना है फोर है और सीपी कितना है तीन है, ठीक है, यहाँ तक तो अभी अभी किया हमने जस्ट ऐसा। तो विक्रय मूल्य कितना चार, क्रय मूल्य कितना तीन, अनुपात के तौर पर इन्हीं को हम रुपए के तौर पर मान सकते हैं। तो हम देख लेते हैं कि तीन रुपए में खरीदा, चार रुपए में बेचा, तो एक कमाया, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, एक किस पर कमाया क्रय मूल्य पर, जो कि कितना है तीन है। तो आंसर आ गया तैतीस से एक बटा तीन प्रतिशत।
चलिए बात करते हैं 58 के बारे में। क्या कह रहा है 58 देखिए जरा। एक कमीज को 600 रुपए में बेचने से एक व्यक्ति को उसके क्रय मूल्य के एक बटा छह का नुकसान होता है। क्रय मूल्य पर एक बटा छह लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कमीज को कितने रुपए में बेचनी चाहिए? वैसा ही है जैसा अभी तक हमने कई बार क्वेश्चन किया है, बस फर्क इतना है अभी तक हमने परसेंटेज में किया है, इस बार फ्रैक्शन भिन्न में दे रखा है आपको। ठीक है, तो क्या है देखते हैं जरा। छह सौ रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति को उसके क्रय मूल्य के एक बटा छह का नुकसान होता है। क्रय मूल्य कितना है? जब परसेंटेज चलता है तब हम कॉस्ट प्राइस कितना मानते हैं, हंड्रेड परसेंट, और नहीं तो फ्रैक्शन चलता है तो कितनी मानते हैं, एक मान लेते हैं। एक बटा छह का नुकसान हो रहा है तो इसका मतलब कॉस्ट प्राइस है एक, इस पर एक बटा छह का नुकसान, इसका मतलब कितने पर बेच रहा है, पांच बटा छह इकाई पर बेच रहा है। और रुपए में कितने पर बेच रहा है, छह सौ रुपए में, यही कह रहा है। ठीक है, चलिए तो पांच बटा छह का मान हम कह सकते हैं किसके बराबर है, छह सौ रुपए के बराबर। हमें बताना है कि एक बटा छह का लाभ हो जाए क्रय मूल्य पर, तो क्रय मूल्य में देख सकता हूं कितना है, एक है, इस पर एक बटा छह का लाभ मतलब इसमें एक बटा छह और आ जाए तो सेवन बाई सिक्स जो है उसकी वैल्यू रुपए में कितनी है वो हमें बतानी है, तो बता देंगे बिल्कुल। सबसे पहले तो फाइव बाई सिक्स की वैल्यू सिक्स हंड्रेड है। ठीक है, देखिएगा सिंपल सा हिसाब है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर ये यहाँ पर प्रतिशत में होता, एक बटा छह की जगह बोलता है कि बीस प्रतिशत का नुकसान होता है, तो हम सौ में से बीस कम करके अस्सी प्रतिशत लिखते किसके बराबर, छह सौ के बराबर। फिर आपको बोलता है कि बीस प्रतिशत का लाभ कब होगा, तो अस्सी प्रतिशत छह सौ के बराबर, तो एक प्रतिशत छह सौ बटा अस्सी के बराबर, बीस प्रतिशत का लाभ मतलब एक सौ बीस प्रतिशत, तो गुणा कर देते एक सौ बीस। बस फर्क इतना है, प्रतिशत में ना बोलकर भिन्न में बोला है। प्रतिशत होता है तो क्रय मूल्य सौ होता है और भिन्न है तो क्रय मूल्य एक हो गया। जैसे बीस प्रतिशत का नुकसान बोलता तो सौ में से बीस कम करके अस्सी प्रतिशत लिखते, वैसे ही एक बटा छह का नुकसान बोला है तो एक में से एक बटा छह कम करके पांच बटा छह लिख दिया। ठीक है, चलिए एक का मान कितना होगा, six hundred upon five upon six, six कहाँ चला गया ऊपर, ये वैल्यू आई है वन की। ठीक है, या यूं कह दें ये वैल्यू आई है कॉस्ट प्राइस की। ठीक है, तो ये वन की वैल्यू आई, हमें सेवन बाई सिक्स की वैल्यू निकालनी है, तो जो वैल्यू वन की है उसको मल्टीप्लाई करवा दीजिए सेवन बाई सिक्स से। जो वैल्यू वन की है उसको मल्टीप्लाई करवा दीजिए सेवन बाई सिक्स से, तो सेवन बाई सिक्स की वैल्यू आ जाएगी। कैंसिल होने के लिए जो है कर लेते हैं, सिक्स से सिक्स गया, इसको कर लेते हैं एक, दस हुआ तो दो, बारह का सात से कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा ये एटी फोर, आठ सौ चालीस रुपये हुआ। इसका मतलब सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 के बारे में।
किसी वस्तु के विक्रय मूल्य तथा क्रय मूल्य का अंतर 210 रुपए है, यदि लाभ प्रतिशत 25 हो तो बताइए वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। चलिए देख लेते हैं। आपको कह रहा है क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य सीपी और एसपी का डिफरेंस जो है वो कितने रुपए का कह रहा है आपको, 210 रुपए का, और प्रॉफिट कितने का बोल रहा है, 25% का। तो ये तो हम समझ सकते हैं जो प्रॉफिट है वो रुपए में कितना है, 210, क्योंकि जो एसपी और सीपी जो विक्रय और क्रय का अंतर है वही तो हमारा लाभ है। तो लाभ रुपए में कितना है, 210, और प्रतिशत में कितना है, 25%। तो मैं कह सकता हूं यहां पर कि 25% जो है वो रुपए में किसके बराबर है, 210 रुपए के बराबर। एक प्रतिशत का मान क्या होगा, 210 बटा में 25। क्या हमें एक प्रतिशत के बारे में पूछ रहा है? बिल्कुल नहीं, हमें पूछ रहा है उसका सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस मतलब 25% के प्रॉफिट पर बेचना है, तो 125% का मान पूछ रहा है, बिल्कुल निकाल सकते हैं, तो गुणा में कर लेंगे 125। ये गया पांच बार, 21 का 5 से गुणा, ये 5 और ये 10 और ये 0, तो आंसर आ गया 1050 रुपए, जो कि हमारा ऑप्शन है, बिल्कुल सेकंड ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं 60 के बारे में। एक वस्तु के लागत मूल्य और बिक्री मूल्य में 240 रुपए का अंतर है। लागत मूल्य मतलब उसकी कॉस्ट प्राइस और बिक्री मूल्य मतलब उसकी सेलिंग प्राइस में डिफरेंस है 240 रुपीस का। अगर उसे 20% का लाभ हो रहा है, बिल्कुल वही है जो अभी अभी हमने देखा, तो बताइए उसका बिक्री मूल्य कितना होगा। लागत मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस, बिक्री मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस, इनका डिफरेंस हमको कह रहा है कितना है, 240 रुपए का। तो ये तो हमें पता है कि जो इनका अंतर होगा वही प्रॉफिट या लॉस होगा, लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है प्रॉफिट, तो ये 240 प्रॉफिट है, लाभ है। रुपए में लाभ कितना है 240 और प्रतिशत में लाभ कितना है 20%। तो साफ साफ मैं कह सकता हूं कि 20% जो है वो रुपए में किसके बराबर है, 240 रुपए के बराबर। कोई दिक्कत नहीं। एक प्रतिशत का मान कितना होगा, 240 बटा में कितना, 20। क्या हमें एक प्रतिशत का मान पूछा है? बिल्कुल नहीं, हमें पूछ रहा है उसका बिक्री मूल्य, सेलिंग प्राइस। तो बिक्री हो किस पर रही है, 20% लाभ पर। तो 20% लाभ पर बिक्री हो रही है, इसका मतलब 120% निकालना है, तो 120 से करवा लेते हैं गुणा, कितना आ गया 6। चॉइस का कर लेते हैं 6 से, कितना हो जाएगा 0, 4 का 6 से कितना 24, फिर 12 और ये कितना 14, तो 1440 रुपए हम कह सकते हैं, जो कि हमारा पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 61 के बारे में।
क्या कह रहा है 61 देखो, एक दुकानदार किसी पुस्तक पर छपे मूल्य पर 10% की छूट के साथ पुस्तक को बेचने पर 12% का लाभ अर्जित कर लेता है। तो बताइए उसका क्रय मूल्य और छपा हुआ मूल्य जो है उसका अनुपात क्या होगा, रेशियो क्या होगा, बता सकते हैं आराम से। कैसे, देखिए, एक दुकानदार किसी पुस्तक पुस्तक पर छपे मूल्य पर 10% की छूट के साथ पुस्तक को बेचने पर 12% का लाभ अर्जित करता है। तो देखिएगा डिस्काउंट किस पर मिलता है, मार्क प्राइस पर, एमआरपी पर। ठीक है, 10% की छूट, एमआरपी पर 10% का डिस्काउंट दिया, इसका मतलब एमआरपी के 90% पर उसने बेचा है, कोई दिक्कत नहीं है, बेचा है मतलब ये उसका सेलिंग प्राइस है। ठीक है, चलिए, और आपको कह रहा है पुस्तक को बेचने पर 12% लाभ अर्जित करता है। 12% लाभ अर्जित करता है, इसका मतलब ये हुआ कि हम ये देख सकते हैं 12% लाभ अर्जित करता है मतलब कॉस्ट प्राइस पर होता है प्रॉफिट, तो तो कितने का प्रॉफिट है, 12% का, तो इसका मतलब कॉस्ट प्राइस के 112% पर बेचेगा, प्रतिशत हटा तो नीचे 100 लगा दिया, बेचेगा मतलब ये सेलिंग प्राइस, ये भी सेलिंग प्राइस, दोनों ही सेलिंग प्राइस उसी वस्तु की है, तो दोनों आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए। जो कट सकते हैं उनको काट लेते हैं, 100 से 100 कैंसिल हो गया, और कुछ कैंसिल हो रहा है तो कर लेते हैं। तो देखिएगा कैंसिल करते हैं, ये हुआ 45 और ये हुआ कितना 61। ठीक है, यहाँ तक आपको क्या पूछ रहा है, एमपी और सीपी का रेशियो, एमपी अपॉन सीपी, अंकित मूल्य और क्रय मूल्य, इसका रेशियो आ गया 61 और ये कितना 45। यही आपको पूछ रहा है, तो हम कह सकते हैं इकसठ बटा पैंतालीस हमारा सही होगा। और अगर हम देखें यहाँ पर तो देखिएगा कहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है, ये थोड़ा सा सही कर लेते हैं। चलिए, ये आपके होगा 56, 121 होता तो ये 61 होता, तो ये होगा आपके कितना 56। तो यहां पर भी हो जाएगा कितना 56। तो जो पूछा है उसका आंसर आ रहा है 56 रेस टू कितना 45। चलिए, तो हम देख सकते हैं ये कहां पर दिख रहा है। अच्छा, किससे किसका पूछा ये भी देखना जरूरी है। क्रय मूल्य और छपे हुए मूल्य, तो क्रय मूल्य 45 और छपा हुआ मूल्य कितना है 56, तो इसका मतलब आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। यही अगर आपको छपे हुए मूल्य और क्रय मूल्य का पूछता तो छप्पन पैंतालीस होता, लेकिन क्रय और छपे हुए का पूछ रहा है तो 45 और 56 होगा। चलिए, ये था 61। बात करते हैं 62 के बारे में। क्या कह रहा है 62, देखिए एक साइकिल को 2850 रुपए में बेचने से एक दुकानदार को 14% का लाभ होता है। यदि लाभ कम करके 8% रखा जाए तो विक्रय मूल्य क्या होगा, बता सकते हैं? 2850 रुपए में बेचने से एक दुकानदार को 14% का लाभ होता है, तो 14% का लाभ मतलब 114% में बेच रहा है, और रुपए में कितने पर बेच रहा है, 2850 रुपए में। ठीक है, तो रुपए में कितने पर बेच रहा है, 2850 रुपए में, तो 114% 2850 के बराबर, तो 1% कितना, 2850 बटा में 114, 1% का मान आया। इस 1% के मान को ये क्या कह रहा है, यदि लाभ कम करके 8% रखा जाता, लाभ 8% रखा जाता तो इसका मतलब 108% पर वो बेचता, तो ये तो 1% का मान है, 108% का मान हमें पूछ रहा है, तो 108 से हम कर लेंगे गुणा। ठीक है, यहाँ तक तो कर लेते हैं अब इसका आंसर। तो कितना आ जाएगा देख लेते हैं, इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके, पहले तो कैंसिल कर रहे हैं जिससे भी ये कैंसिल हो जाए, तो कैंसिल करते हैं इसको, ये हो गया आपके कितना है 114, तो इसको कर लेते हैं हम कितना, ये चला जाएगा आपके 2 से कितनी बार, 2 से चला गया ये 5 और ये 57, इसको 2 से कर लेते हैं तो ये 5 और ये 54, कुछ कैंसिल होगा बिल्कुल, 57 से अब यही कैंसिल होगा और तो कुछ बचा नहीं। कितनी बार जाएगा, 5 है तो ये 5 बार जा सकता है, 7 का 5 से 35 और 5 का 5 से कितना 250, 250 और 35 285 हो रहा है, तो बिल्कुल ये 5 बार चला जाएगा, तो ये 50 हो गया। 54 का 50 से गुणा करना है वो हम कर लेते हैं। ठीक है, कितना हो जाएगा 50 इसका, ये हो जाएगा आपके 5 का 4 से 20, फिर 25 और 2 कितना 27, तो 2700 रुपये हम कह सकते हैं, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट 63 के बारे में। क्या कह रहा है 63 देखिए, ए और बी साझे में एक व्यापारिक प्रतिष्ठान की स्थापना करते हैं, दो पार्टनर हो गए ए और बी। ए का निवेश बी के निवेश से 3 गुना है, ठीक है। ए के निवेश की अवधि बी के निवेश की अवधि से 2 गुनी है, ये भी ठीक है। यदि बी को लाभ के रूप में 4000 रुपए प्राप्त होते हो तो उनका कुल लाभ क्या होगा, ये हमें बताना। चलिए देखते हैं कितने पार्टनर हैं, दो, ए और दूसरा कौन सा है बी। तो आपको कह रहा है कि ए का निवेश बी के निवेश से 3 गुना है, ए का निवेश बी के निवेश से 3 गुना है। अगर बी ने 1 रुपया लगाया है तो ए ने 3 रुपया लगाया।
सौ लगाया तो तीन सौ, चार लगाया तो बारह, आठ लगाया तो चौबीस, पाँच लगाया तो पंद्रह, एक लगाया तो तीन। ठीक है, फिर आपको कह रहा है ए के निवेश की अवधि बी के निवेश की अवधि से दो गुनी है। ए के निवेश की अवधि बी के निवेश की अवधि से दो गुनी है, तो बी का निवेश माना अगर एक वर्ष का है तो ए का निवेश क्या होगा, ए के निवेश की अवधि बी के निवेश से दो गुनी है, तो बी का निवेश एक है तो अवधि एक है तो इसकी अवधि हो गई दो। ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखिएगा जब कभी भी आपको प्रॉफिट का रेशियो पूछे पार्टनरशिप में, साझेदारी में, तो वो प्रॉफिट, वो लाभ का जो अनुपात होता है हमेशा लगाए गए धन और जितने समय तक वह धन लगाया है, जितनी अवधि टाइम इंटरवल के लिए वो इन्वेस्ट किया है, उनका मल्टीप्लीकेशन करने पर उसका रेशियो आता है। तो इसका इन्वेस्टमेंट इतना और इतने समय तक किया, इसका इन्वेस्टमेंट इतना और इतने समय तक किया, तो हम देख सकते हैं ये जो रेशियो आया है सिक्स रेस टू वन, ये रेशियो आ गया आपके किसका, ए और बी जो है उनके मिलने वाले प्रॉफिट का रेशियो है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देखते हैं। यदि बी को लाभ के रूप में चार हजार रुपए मिले तो बी का प्रॉफिट कितना है, फोर थाउजेंड, कोई दिक्कत नहीं। तो बी का प्रॉफिट अगर फोर थाउजेंड है तो बी के लिए प्रॉफिट का रेशियो भी कितना है, वन, तो नीचे आ गया वन। मल्टीप्लीकेशन में टोटल प्रॉफिट पूछ रहा है तो सिक्स और वन टोटल हो गया सेवन, तो सेवन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सात का चार से अट्ठाईस और जीरो कितने तीन, तो अट्ठाईस हजार मतलब पहल तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं सिक्सटी फोर के बारे में। कोई व्यक्ति किसी वस्तु को सौ रुपए में बेचकर दस रुपए लाभ प्राप्त करता है तो लाभ का प्रतिशत क्या होगा? आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। सौ रुपए में बेचकर, तो विक्रय मूल्य पता है आपको सौ रुपए, क्रय मूल्य अगर पता चल जाए तो हमारा काम बन जाएगा। सौ रुपए में बेचकर दस रुपए कमाता है, तो सौ रुपए में बेचा और दस रुपए कमाए तो खरीदा कितने में, नब्बे में, खत्म बात। अब परसेंटेज प्रॉफिट बताना है, बता सकते हैं कितने रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, दस का, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ। ये दस का प्रॉफिट कॉस्ट प्राइस पर ही निकलेगा क्योंकि हमेशा कॉस्ट प्राइस पर ही निकालते हैं। जब कहता है सेलिंग प्राइस पर निकालो तो हम निकालते हैं, अदरवाइज हमेशा कॉस्ट प्राइस पर ही निकलता है। कितना है, नब्बे, जीरो से ये जीरो, एक बटा नौ का प्रतिशत पे मान ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत होता है। तो ये हम देख सकते हैं तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था सिक्सटी फोर। बात करेंगे सिक्सटी फाइव से हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.